डियर, अब हम बात कर रहे हैं Computerization. Computerization का मतलब क्या होता है? Computerization का आप मतलब जानते हो कि अगर मैनुअल काम ना करके उसे कंप्यूटर के थ्रू करा जा रहा है तो उसे आप क्या बोलोगे? Computerization. और Computerization का मतलब क्या होता है? ऑटोमेशन। ऑटोमेशन मतलब क्या है कि कुछ प्रोसेसेस हैं लाइक एडमिनिस्ट्रेशन प्रोसेस, इंफॉर्मेशन जो ट्रांसफर करने का प्रोसेस है, ठीक है, ये सारा कुछ क्या हो रहा है? ऑटोमेटिक हो रहा है, रिकॉर्ड्स ऑटोमेटिक रखे जा रहे हैं। इसको आप क्या बोलोगे? ऑटोमेशन। इसको आप क्या बोलोगे? ऑटोमेशन। तो कंप्यूटर बहुत सारी चीजों को क्या कर देता है, अगर हम कुछ प्रोसेस हैं जो हम क्या कर देते हैं, कंप्यूटराइज कर देते हैं, मींस उनको ऑटोमेटिक करते हैं। मैंने आपको पहले भी बताया हुआ है, ईआरपी में, एंटरप्राइज रिसोर्स प्लानिंग में जनरली क्या होता है, प्रोसेस, बहुत सारे प्रोसेस जो होते हैं वो ऑटोमेटिक होते हैं, ठीक है। तो इसे हम क्या बोलेंगे? ऑटोमेशन, यानी कि चीजों को क्या करना, कंप्यूटराइज करना, राइट। तो ये जो सारी चीजें हो रही हैं, जो प्रोसेस आपका क्या हो रहा है, कंप्यूटराइज हो रहा है, ऑटोमेटिक हो रहा है। सबसे पहले ऑटोमेशन के लिए आपको क्या जानना जरूरी है कि कौन से टाइप के प्रोसेस को आप ऑटोमेटिक करोगे। अगर आपके यहां अभी कुछ भी कंप्यूटराइज नहीं है, सपोज मैनुअल सिस्टम चल रहा है, तो सबसे पहले आप क्या डिसाइड करोगे कि कौन कौन से प्रोसेस ऐसे हैं जहां हमें इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का यूज करना है, यानी कि उनको ऑटोमेटिक करना जरूरी है। और फिर उसके बाद आप देखोगे, क्योंकि टेक्नोलॉजी तो बहुत सारी है, कौन सी टेक्नोलॉजी का यूज करोगे, उस प्रोसेस को कैसे आप ऑटोमेटिक करोगे, ऑटोमेशन पे पहुंचाओगे। ये दो क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। यहां पे एक कॉन्सेप्ट आता है जिसको हम कहते हैं बिजनेस प्रोसेस री इंजीनियरिंग। डियर, ये बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, इस पे आपको एग्जाम में नोट लिखने को आ सकता है। बिजनेस प्रोसेस री इंजीनियरिंग बहुत आसान कॉन्सेप्ट है। देखिए, सपोज आपका ऑर्गेनाइजेशन चल रहा था, अब ऑर्गेनाइजेशनल में ऑपरेशनल प्रोसेस होंगे। ऑपरेशनल प्रोसेस क्या होते हैं? जो डे टू डे मैनेजमेंट के आपके काम होते हैं उनको आप क्या बोलते हो? Operational process. तो बहुत सारे प्रोसेस होते हैं। एक होटल में ही ले लीजिए, एक क्लाइंट जाता है, बुकिंग करवाता है, कौन सा रूम अलॉट हुआ, कितने टाइम में वो रूम ऑक्यूपाई करेगा, कितने टाइम, फिर उसका पेमेंट करेगा, पूरा क्या है, एक ऑपरेशनल प्रोसेस है, स्टेप बाय स्टेप।
राइट। तो आप अगर क्या कर रहे हो, जो आपके बिजनेस ऑपरेशंस चल रहे हैं उसमें आप एक प्रोसेस आइडेंटिफाई करते हो और उन पुराने प्रोसेसेस को हटाकर आप वहां पे कुछ प्रोसेस ऑटोमेशन वाले डाल देते हो, मैनुअल प्रोसेसेस को हटाकर ऑटोमेशन वाले डाल देते हो, जो आपका टाइम सेव करता है, जो आपका कॉस्ट सेव करता है और काम की स्पीड को बढ़ाता है, आपके अदर स्टाफ की एफिशिएंसी को क्या है, बढ़ाता है। तो इसको हम क्या बोलते हैं, बिजनेस प्रोसेस री इंजीनियरिंग। क्या होता है, जब लंबे समय तक बिजनेस चलता जाता है तो कुछ प्रोसेस होते हैं, ऑपरेशनल प्रोसेस, जो चलते जाते चलते जाते हैं, लेकिन टाइम बीतने के साथ वो प्रोसेस का मतलब कि कोई वैल्यू नहीं रह जाता है, उसका कोई फायदा नहीं रह जाता है। कुछ ऐसे प्रोसेस रहते हैं जो बेकार होते हैं बिजनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो ऐसे पुराने प्रोसेस को हटाकर, जितने भी पुराने ऐसे बेकार के प्रोसेस है जिनको छोड़ देना चाहिए, हटा देना चाहिए, ऐसे प्रोसेस को हटा के कुछ हम उसमें नया इंक्लूड करते हैं टेक्नोलॉजी से रिलेटेड, तो इस चीज को हम क्या बोलते हैं, बिजनेस प्रोसेस री इंजीनियरिंग। क्लियर है आपको मेरी बात? तो रीजंस तो आपको समझ में आ ही गए होंगे कि ऑटोमेशन के रीजंस क्या है। रीजंस हैं आपके, जैसा कि मैंने आपको बताया, आपके अदर स्टाफ की एफिशिएंसी बचाता है, फास्ट करता है काम को। मैनुअली आप काम करोगे वो उसमें टाइम लगेगा, एरर के चांसेस है, कंप्यूटराइज में ऐसा नहीं है, फास्ट काम करता है, तो कॉस्ट आपकी क्या होती है, कम हो जाती है। तो ये चीज क्या है, ऑटोमेशन या कंप्यूटराइज करने का फायदा है। तो आप यहां देख रहे हैं कि मैनुअल सिस्टम जो टाइम कंज्यूमिंग होता है, कॉस्टली होता है, इनफ्लेक्सिबल होता है, उसको हम रिप्लेस करके क्या कर देते हैं, ऑटोमेटिक कर देते हैं। तो प्रोसीजर ऑफ Computerization में सबसे पहले हम क्या करेंगे, सबसे पहले डियर हम करेंगे असेसमेंट एंड प्लानिंग। यानी कि असेसमेंट एंड प्लानिंग में हम क्या करेंगे कि सबसे पहले जो मैनुअल प्रोसेस चल रहा है उसको डिटेल में समझेंगे कि कैसे कैसे स्टेप बाय स्टेप चीजें चल रही हैं, अभी करंटली क्या चल रहा है। उसके बाद हम प्लानिंग करेंगे कि किन किन एरिया में Computerization होने की जरूरत है, कौन कौन से प्रोसेस को हमें क्या करना है, ऑटोमेशन में डाल देना चाहिए। इसकी पूरी प्लानिंग होगी, क्योंकि प्लानिंग करना बहुत जरूरी है, क्योंकि चीजें जो है चल रही हैं, ऑटोमेशन इतने इजीली आप नहीं कर सकते हो भाई, फंड कहां से आएगा। ऑटोमेशन कर रहे हो तो कंप्यूटर्स लगाने पड़ेंगे, सिस्टम को अप्लाई करना पड़ेगा, उसकी सिक्योरिटी देखनी पड़ेगी, ठीक है। <clears throat> तो फंड्स चाहिए। फिर दूसरा, अगर आपने कंप्यूटराइज किया तो उसे यूज करने वाला स्टाफ स्किल वाला होना चाहिए जिसको कंप्यूटर की क्या हो, नॉलेज हो। आपके यहाँ फिजिबिलिटी है कि नहीं है, फिजिबिलिटी है कि नहीं है कि आप चीजों को कंप्यूटराइज कर सको। आप कंप्यूटराइज कर क्यों रहे हो? मालूम पड़ा कि कंप्यूटराइज करने का खर्चा ज्यादा है, उससे मिलने वाला बेनिफिट क्या है, कम है। यानी कि आप क्या देखोगे, इनिशियल असेसमेंट करोगे, देखोगे ऑब्जेक्टिव क्या है, गोल क्या है, प्रायोरिटी क्या है, किस प्रोसेस को पहले हमें कंप्यूटराइज करना चाहिए, किसको हमें बाद में फ्यूचर के लिए छोड़ देना चाहिए। रिसोर्स आपके पास है कि नहीं है, आप कंप्यूटर सिस्टम खरीद सकते हो कि नहीं। अब सपोज आपने कंप्यूटराइज कर दिया और आपके एरिया में नेट की स्पीड ही नहीं है, या नेट का इतना स्पीड वाला कोई प्लान नहीं है, और अगर आप ज्यादा लीज लाइन वगैरह लेते हो तो आपका खर्चा बहुत बढ़ रहा है। बहुत सारी बातें होती है डियर जो आपको चेक करनी पड़ती हैं। तो रिसोर्स है कि नहीं है, आपके प्रोजेक्ट को सपोर्ट मिलेगा कि नहीं मिलेगा, ठीक है। फिजिबिलिटी मतलब आसपास की चीजों को आप देखते हो जहां पे आपको इंस्टॉल करना है सिस्टम। डिटेल में आप फिर क्या करते हो, जो प्रोजेक्ट प्लान है वो डेवलप करोगे, उसके बाद आप प्रोजेक्ट का स्ट्रक्चर क्या करोगे, असेंबल करोगे, राइट। तो सबसे पहले असेसमेंट एंड प्लानिंग की जरूरत होती है। उसके बाद मैंने आपको कहा कि आप क्या करोगे, गोल्स को क्या करोगे, डेवलप करोगे, गोल्स, ऑब्जेक्टिव एंड प्रायोरिटीज। क्यों करना चाह रहे हो, क्यों करना चाह रहे हो सिस्टम को ऑटोमेटिक, क्या जरूरत है, क्या ऑटोमेटिक करने पे जो कॉस्टिंग आएगी उससे मिलने वाला बेनिफिट आपको ज्यादा है। सारी चीजों को आपको क्या है देखना पड़ेगा, यानी कि उस सिस्टम के गोल, ऑब्जेक्टिव्स और प्रायोरिटीज क्या हैं, ठीक है। पर्पस ऑफ the system क्या है, वो जो इंफॉर्मेशन सिस्टम आप डेवलप करोगे उसका पर्पस क्या है, कौन से प्रॉब्लम को वो सॉल्व करेगा, कौन सा वो काम करेगा, इसके लिए कौन सी टेक्नोलॉजी की रिक्वायरमेंट है, वो आपको क्या अवेलेबल है। तो जो टेक्निकल कंसिडरेशंस है वो भी आपको देखने पड़ेंगे। टेक्निकल कंसिडरेशंस की जो टेक्नोलॉजी है वो आपको अवेलेबल है कि नहीं है, कौन सा सॉफ्टवेयर चाहिए, कौन सी टेक्नोलॉजी चाहिए, उसकी फिजिबिलिटी है कि नहीं है, ऑलरेडी आपके पास <clears throat> वो ऑलरेडी सक्सेसफुल है कि नहीं है, इन सारी चीजों को देखना पड़ेगा। ऑर्गेनाइजेशनल, कौन उस सिस्टम को चलाएगा, कौन एडमिन का काम करेगा, कौन यूजर का काम करेगा। तो ऑर्गेनाइजेशनल फैक्टर्स जो मैंने कहा, आपके पास ह्यूमन रिसोर्स होना चाहिए, स्किल्ड ह्यूमन रिसोर्स जो कि उस कंप्यूटर सिस्टम को क्या है, चला सके, ठीक है। डेटा कौन डिलीट करेगा, किसको क्या अथॉरिटी देंगे, ठीक है। रिसोर्स की बात मैं आपको पहले ही बोल रही थी, मनी है, टाइम है, डेवलपमेंट में टाइम लगेगा, ठीक है। तो इन सारे फैक्टर्स को आप देखेंगे, फंड्स कहां से आएगा, कैसे सिस्टम इंस्टॉल होगा, कितना टाइम लगेगा, राइट। ये आपके क्या हो गए, रिसोर्सेज हो गए। पॉलिटिकल इशू, कभी कभी क्या होता है कि आपने कर तो लिया, इंस्टॉल तो कर लिया, लेकिन उस कंप्यूटराइज सिस्टम की लोगों को जो यूज कर रहे हैं उनको वैल्यू नहीं समझ में आती है, तो आपका पैसा तो वेस्ट गया ना, आपने तो कंप्यूटराइज कर लिया चीजों को, लेकिन जो उस कंप्यूटराइज सिस्टम को यूज कर रहा है उनको उसकी वैल्यू नहीं है कि डेटा या इंफॉर्मेशन कितना इंपॉर्टेंट है, उसका फायदा नहीं उठा पाए। तो आपने जितनी कॉस्टिंग लगाई, क्या उसका बेनिफिट आपको मिल पाया? क्योंकि टेक्नोलॉजी तो चेंज होती रहती है। अगर रिकॉर्ड्स और एविडेंस की वैल्यू ही नहीं है तो आपका सिस्टम इंस्टॉल करने का फायदा नहीं है। तो आपको देखना पड़ेगा कि यूजर कौन है, जो मैनेजमेंट है उसको इसकी वैल्यू है कि नहीं है, ठीक है। और सबसे मेन पॉइंट कि आपको इस बात का ख्याल रखना पड़ेगा, इसमें हम बार बार बात कर रहे हैं कि कंप्यूटर की सिक्योरिटी, जो कंप्यूटर की सिक्योरिटी और जो कंट्रोल की हम बात कर रहे हैं उसका आपको ध्यान रखना पड़ेगा, जो पूरे चैप्टर में हमने बात की। तो अगर आप किसी चीज को कंप्यूटराइज करना चाहते हो तो इन पॉइंट्स पे आपको क्या है, ख्याल रखना पड़ेगा, राइट।